हर हर महादेव सभी मित्रों को। Welcome to electronic study YouTube channel. सभी को सुप्रभात। डेली Current Affairs की सीरीज़ में आज ये हमारी छठवीं वीडियो है और रोज़ की तरह ही आज भी हम सेशन के लास्ट में साइंस से संबंधित कुछ प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये अपना सेशन और देखते हैं पहला Current Affairs. भारत के डब्ल्यूटीओ मिशन में तीन साल के कार्यकाल के लिए निदेशक के रूप में आशीष चांदोरकर को नियुक्त किया गया है। डब्ल्यूटीओ के विषय में कुछ तथ्य जान लेते हैं। इसका पूर्ण रूप है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को हुई थी और इसके मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित हैं। और महानिदेशक हैं इसकी वर्तमान में नाइजीरिया की एनगोजी ओकांजो इवेला और ये विश्व व्यापार संगठन की पहली महिला महानिदेशक हैं, तो इसे आप ध्यान रखिएगा। चलिए अगला Current Affairs देखते हैं। जम्मू कश्मीर ने युवा गतिविधियों और युवाओं से जुड़ी सभी समस्याओं के समाधान के लिए युवा क्लब स्थापित करने की योजना बनाई है। अन्य तथ्य में जम्मू कश्मीर के विषय में जान लेते हैं। जम्मू कश्मीर को पहले 370 अनुच्छेद के तहत एक विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त था, जिसको अभी पिछले महीनों समाप्त कर दिया गया है और वर्तमान में इसको एक केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है, जो 31 अक्टूबर 2019 को बनाया गया। वर्तमान में जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा हैं। और जम्मू कश्मीर में महाशिवरात्रि को हेरात पर्व के नाम से जानते हैं। जम्मू कश्मीर में ही आपको हेमिस राष्ट्रीय उद्यान मिलेगा, जो कि अब लद्दाख क्षेत्र में आता है। जम्मू कश्मीर में ही आपको दचिग्राम अभ्यारण्य, किश्तवाड़ा राष्ट्रीय उद्यान, सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान मिलेगा। तो इतने विषय आप जम्मू कश्मीर के बारे में ध्यान रखिएगा। अगला Current Affairs देखते हैं। चार बार की ग्रैंड स्लैम विजेता और विश्व रैंकिंग में दूसरे स्थान की खिलाड़ी जापान की नाओमी ओसाका ने इस महीने होने वाले विंबलडन ओपन टेनिस टूर्नामेंट से अपना नाम वापस ले लिया है। ग्रैंड स्लैम के बारे में कुछ तथ्य जान लेते हैं। वर्ष में चार ग्रैंड स्लैम होते हैं, जिसमें पहला होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, दूसरा होता है फ्रेंच ओपन, तीसरा होता है विंबलडन ओपन और चौथा है यूएस ओपन। जो फ्रेंच ओपन है ये क्ले कोर्ट में खेला जाता है और विंबलडन ओपन ग्रास कोर्ट में खेला जाता है। तो इन्हें आप क्रम से याद रखिएगा, क्योंकि कभी-कभी पेपर में इनका क्रम भी पूछ लेता है। और अभी पिछले कुछ दिन पहले ही नाओमी ओसाका ने फ्रेंच ओपन से भी अपना नाम वापस ले लिया था। चलिए अगला Current Affairs देखते हैं।
हाल ही में वैश्विक शांति सूचकांक 2021 जारी किया गया है। इसमें आइसलैंड प्रथम स्थान पर रहा है और आइसलैंड 2008 से लगातार इसमें पहले स्थान पर बना हुआ है। दूसरे स्थान पर है न्यूजीलैंड, तीसरे स्थान पर है डेनमार्क और भारत को 135वीं रैंक प्राप्त हुई है। साउथ एशिया में भारत का पांचवा स्थान है और जो वैश्विक शांति सूचकांक है इसको Institute for Economics and Peace जारी करता है। कुछ अन्य वैश्विक सूचकांक में भारत की रैंक जान लेते हैं। जेंडर गैप सूचकांक 2021 में भारत की रैंक 140, अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में 40, वर्ल्ड हैप्पीनेस सूचकांक में एक सौ उनतालीसवीं रैंक है, मानव विकास सूचकांक में एक सौ इकतीसवीं रैंक है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में पचासवीं रैंक है और भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक में छियासवीं रैंक है भारत की। इन्हें आप ध्यान रखिएगा। अगला Current Affairs देखते हैं। एंटोनियो गुटेरेस को संयुक्त राष्ट्र महासचिव के रूप में लगातार पाँच वर्ष के दूसरे कार्यकाल के लिए चुन लिया गया है और इनका नया कार्यकाल 1 जनवरी 2022 से लेकर 31 दिसंबर 2026 तक रहेगा। संयुक्त राष्ट्र के बारे में मैं आपको पहले वीडियो में बता चुकी हूँ कि इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी और इसका उद्देश्य था कि द्वितीय विश्व युद्ध के विजेता देशों ने मिलकर अंतर्राष्ट्रीय संघर्ष में हस्तक्षेप करने के लिए संयुक्त राष्ट्र की स्थापना की थी। संयुक्त राष्ट्र संघ के कुल छः हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ के कुल छः अंग हैं, जिसमें पहला है महासभा, दूसरा है सुरक्षा परिषद, तीसरा है आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, चौथा है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, पांचवा है न्यास परिषद और छठवां है सचिवालय। चलिए अगला देखते हैं। फ्लाइंग सिख के नाम से मशहूर मिल्खा सिंह का कोविड नाइन्टीन के चलते इक्यानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है और अभी पाँच दिन पहले ही इनकी पत्नी निर्मल कौर, जो कि भारत की पूर्व वॉलीबॉल कप्तान रह चुकी हैं, इनका भी निधन हो गया था। कुछ अन्य चीज़ें जान लेते हैं मिल्खा सिंह के बारे में। मिल्खा सिंह भारतीय सेना में भी कार्यरत रह चुके हैं। उन्नीस सौ अट्ठावन में टोक्यो में आयोजित एशियाई खेलों में 400 मीटर की स्पर्धा में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। उन्नीस सौ उनसठ में इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। पाकिस्तान के राष्ट्रपति जनरल अयूब खान ने इन्हें फ्लाइंग सिख की उपाधि दी थी और इनकी एक आत्मकथा भी है जिसका नाम है the race of my life. Milkha Singh के ऊपर एक मूवी भी बनी थी जिसका नाम था भाग मिल्खा भाग और इसमें मिल्खा सिंह के किरदार को फरहान अख्तर ने निभाया था। अगला देखते हैं।
तेलंगाना सरकार द्वारा किसानों को बीज, उर्वरक, कीटनाशक इत्यादि कृषि में लगने वाले खर्च के लिए आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। इसके लिए एक रायथु बंधु योजना शुरू करी गई है। इसके तहत पाँच पाँच हज़ार रुपये एक प्रति एकड़ के हिसाब से वर्ष में दो बार आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी, एक बार रबी की फसल में और दूसरी बार खरीफ की फसल में। अगला देखते हैं। पहली बार भारत में पहचाने गए डेल्टा कोविड नाइन्टीन वेरिएंट के खिलाफ जो टीका सबसे अधिक प्रभावित है वो है स्पुतनिक वी। तो इसे आप ध्यान रखिएगा। अगला Current Affairs देखते हैं। असम में मुख्यमंत्री शिशु सेवा योजना शुरू करी गई है। यह योजना असम के वर्तमान मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा द्वारा शुरू करी गई है। इसके तहत पैंतीस सौ रुपये प्रतिमाह दिए जाएंगे। असम के विषय में कुछ अन्य तथ्य जान लेते हैं। वर्तमान में असम के राज्यपाल हैं जगदीश मुखी और असम का पुराना नाम कामरूप था। असम में नेशनल पार्क टोटल सात हैं। इसी के साथ ये भारत का तीसरा राज्य है जहाँ पर सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क स्थित है। पहले नंबर पे मध्य प्रदेश है जहाँ पर दस नेशनल पार्क स्थित हैं। फिर है अंडमान निकोबार जहाँ पर नौ नेशनल पार्क स्थित हैं और असम में सात हैं। तो इसमें जान लेते हैं कौन कौन से हैं। पहला है काजीरंगा, दूसरा है मानस, तीसरा है नामेरी, चौथा है ओरांग, पांचवा है डिब्रू साइखोवा और छठा है रायमोना, जिसे पाँच जून 2021 को विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर असम का छठवां राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया है। और सातवां है देहिंग पटकई। ओरांग के विषय में एक तथ्य जानिए, इसे मिनी काजीरंगा के नाम से भी जानते हैं। और अभी पिछले ही दिनों असम सरकार द्वारा हिमा दास को डीएसपी के पद पर नियुक्त किया गया था। हिमा दास को हम ढिंग एक्सप्रेस के नाम से भी जानते हैं। तो Current Affairs की श्रृंखला में आज के लिए इतना ही। साइंस के कुछ हम रोग देख लेते हैं और वो किस वायरस से होता है ये भी जान लेते हैं। तो पहला है एड्स, जो एचआईवी वायरस के द्वारा होता है। दूसरा है पोलियो, जो पोलियो वायरस के द्वारा होता है। इन्फ्लुएंजा मिक्सो वायरस से होता है। चेचक वेरियोला वायरस से होता है। छोटी माता वेरिसेला वायरस से होता है। खसरा पैरामिक्सो वायरस से, रेबीज़ रेबडो वायरस से और हर्पीज़ हर्पीज़ वायरस से होता है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।